आज के इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस बनाएंगे और ये सेंटेंसेस बहुत इंपॉर्टेंट वोकेबलरी यूज़ करके बनाएंगे और ये ज़्यादातर आप नॉवेल्स में, इंग्लिश मूवी में या न्यूज़ में सुनते हैं, ठीक है। देखें, अगर आपको कभी कहना हो कि कोई काम बहुत ज़ोरों पर है, अपने उरूज पर है, अपनी जोबन पर है, यानी कोई भी एक्टिविटी का लेवल जो है ना हाईएस्ट है इस वक्त, अपने सबसे ज़ोरों शोर पर वो काम चल रहा है, तो उसके लिए आप यूज़ करते हो in full swing, in full swing, ठीक है। इसको आप यूज़ करेंगे जब आप ये बताना चाहो कि यार ये काम अपने ज़ोरों शोर पे चल रहा है, ये चीज़ अपने ज़ोरों शोर पर मौजूद है, अपने उरूज पर है, इस वक्त जो है अपने फुल जोबन पर है, तब आप कहें in full swing. For example, जब हम वहाँ पहुँचे तो पार्टी ज़ोरों शोर पर थी, पार्टी अपने उरूज पर थी, पार्टी अपने पूरे जोबन पर थी। When we got there, जब हम वहाँ पहुँचे, when we got there, the party was in full swing. Past है इसलिए वॉज आया है। The party was in full swing, party ज़ोरों शोर पर थी। एक और सेंटेंस देखें, मुआशी बहाली अपने ज़ोरों शोर पर है, मुआशी बहाली अपने उरूज पर है, इस वक्त अपने पूरे जोबन पर है, ज़ोरों शोर से मुआशी बहाली के लिए काम हो रहा है। The economic recovery, the economic recovery is now in full swing, present है तो इज़ आया है। The economy recovery is now in full swing, यानी मुआशी रिकवरी जो है इस वक्त अपने ज़ोरों शोर पर चल रही है। एक और सेंटेंस देखें, सड़क की तामीर ज़ोरों शोर पर है, यानी अपने उरूज पर है, सबसे ज़्यादा काम हो रहा है इस वक्त, तो आप कहेंगे the construction of the road is in full swing, the construction of the road is in full swing, सड़क की तामीर ज़ोरों शोर पर चल रही है। The construction of the road is in full swing. अब एक सेंटेंस आप बनाइए, इम्तिहान की तैयारी ज़ोरों शोर पर है, इम्तिहान की तैयारी ज़ोरों पर है, अपने उरूज पर है, खूब खूब चल रही है, ठीक है। ये सेंटेंस आप बनाइए, कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। और अगर आप ऐसे कहते हो कि कोई भी काम आप मुसलसल कर रहे हो बग़ैर रोके, बग़ैर उसमें ब्रेक दिए, तब आप यूज़ करते हैं at a stretch, at a stretch. इसका मतलब है कोई भी काम आप मुसलसल करें, उसमें गैप ना दें, उसमें रुकावट ना हो। फॉर एग्ज़ाम्पल, उसने पूरा जूस का गिलास एक साथ पी लिया, यानी बग़ैर रुके पी लिया, तो आप कहेंगे he drank a glass of juice at a stretch, he drank a glass of juice at a stretch, यानी बस जूस का ग्लास लिया और पूरा एक साथ पी लिया। एक और सेंटेंस देखें, उसने मुसलसल छः घंटे काम किया, बग़ैर रुके छः घंटे काम किया। She worked for six hours at a stretch, she worked for six hours at a stretch, यानी बग़ैर रुके मुसलसल वो छः घंटे उसने काम किया।
एक और सेंटेंस देखें, उसने एक साथ तीन दरख्त काटे, बगैर रुके काटे, मुसलसल काटे। He cut three trees at a stretch. He cut three trees at a stretch, यानी उसने एक साथ बगैर रुके मुसलसल तीन दरख्त काटे। पता नहीं कितने घंटों में काटे होंगे, लेकिन बगैर रुके काटे। तो एट अ स्ट्रेच मीन्स कोई भी काम आप बगैर रुके करो, मुसलसल करो। एक सेंटेंस आप बनाइए, वो घंटों पढ़ सकती है बगैर रुके, या वो मुसलसल घंटों पढ़ सकती है। इसे आप बनाएंगे, कमेंट बॉक्स में शेयर करेंगे। याद रखिए एट अ स्ट्रेच मीन्स कोई काम आप बगैर रुके करें, मुसलसल करते रहें। और इन फुल स्विंग मीन्स कोई भी काम अपने ज़ोर शोर पर हो, पूरे उरूज पर हो, पूरे जोबन पर हो, ज़ोर शोर से, और जो है ना बहुत हाईएस्ट एक्टिविटी जो है उस वक्त जारी हो सारी हो, जो भी एक्टिविटी है वो अपनी हाईएस्ट लेवल पर हो, उसके लिए आप यूज़ करोगे इन फुल स्विंग। इन दोनों को लर्न कर लीजिए, अपने सेंटेंसेस में बनाइए, यूज़ कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। Keep staying with us. Thanks for watching.